मैं अभी अध्यक्ष महोदय डॉक्टर राधेश्याम शुक्ल जी से अनुरोध करता हूँ कि वो अध्यक्षीय टिप्पणी कीजिए।
<laughs> आज मंच पर उपस्थित डॉक्टर राजीव लोचन शुक्ल जी, मोहिउद्दीन जी, गोरखनाथ तिवारी जी, अमर ज्योति जी और यहाँ इस सभा कक्ष में उपस्थित भाई प्रोफेसर दिलीप सिंह जी, छोटिया जी, बिमल जी, ऋषभ देव शर्मा जी वहाँ पीछे बैठे हैं, सत्यनारायण जी, टी मोहन सिंह जी और सभी मित्रों, बहनों, भाइयों। इस सत्र में या इसके पिछले सत्र में शमशेर के गद्य पर चर्चा होनी थी, निश्चय ही हुई होगी, लेकिन अभी शमशेर के गद्य पर चर्चा नहीं हुई है। शम्स <laughs> और शमशेर का गद्य इतना विपुल है कि उस पर कुछ वाक्यों में, सूत्रों में कुछ कहना कम से कम मेरी औकात के बाहर है, इसलिए मैं उसे छोड़ रहा हूँ। मैं बधाई देना चाहता हूँ दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा को और मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू विश्वविद्यालय को कि उन्होंने यह प्रयास किया और ऐसा प्रयास कि अपने देश में आप सब जानते हैं कि संगम का बड़ा महत्व है। दो धाराएं बहती रहती हैं, बहती रहती हैं, लेकिन जहां उनका संगम होता है वो तीर्थ हो जाता है। आप सब लोग कम से कम जो संस्कृत परंपरा जानते हो, यह प्रयाग में, प्रयाग का मतलब होता ही है संगम, और गंगा जमुना जहाँ मिलती है तो संगम। पहाड़ों में भी आप जानते हैं कि जहाँ दूसरी नदियाँ भागीरथी मिली या अलकनंदा मिली वो भी संगम है, और वो भी प्रयाग हैं, कई कई प्रयाग हैं। और ये तो प्रयागराज इसलिए हो गया कि हाँ तीन नदियाँ मिल गईं। तो ये संगम की स्थिति बड़ी तीर्थ की जो स्थिति बनती है, बड़ी पवित्र और बड़ी प्रेरणादायक, बड़ी जीवनदायक। लेकिन एक कभी-कभी मुझे आश्चर्य होता है कि जब हम लोग गंगा जमुनी की बात करते हैं तो कुछ ऐसे बात करते हैं जैसे नर्मदा ताप्ती की बात करते हो। नर्मदा ताप्ती पैरेलल एक निकलती हैं और जाके समुद्र में डूब जाती है, उनका कहीं मिलान नहीं होता, कहीं संगम नहीं होता। ये गंगा जमुना कहीं आके मिलती भी है, उसके बाद एक धारा बनती है।
और अगर हम भाषा के जैसे देखें, शमशेर की भाषा के संदर्भ में हम भारतीय भाषा के बारे में देखें, हिंदी उर्दू के बारे में देखें, तो एक ही भाषा जैसे लगता है उल्टी चली हो, धारा शुरू हुई हो गंगा सागर से और जा रही है पहाड़ की ओर, और प्रयाग में पहुंच करके वो दो भागों में विभाजित हो गई। शायद आप मेरी बात से सहमत होंगे कि ये जो भाषा थी इसको ये हिंदी नाम भी तो हमने नहीं दिया, मतलब यहाँ के परंपरावादियों ने नाम नहीं दिया, हिंदी नाम की तो यहाँ कोई भाषा नहीं थी। वह भाषा जो सूफियों के लिए, चाहे संतों के लिए, चाहे राजनीति करने वालों के लिए, चाहे सैनिकों के लिए व्यवहार में आती थी, उसको बाहर से आने वाले लोगों ने ही हिंदी नाम दिया था। हिंदी, हिंदवी, हिंदुस्तानी, दक्षिण में उसका रेखती और भी नाम पड़ गए। ये नाम उन लोगों ने दिया था और उन लोगों के द्वारा अभी गद्य की बात हुई, मैं सिर्फ ये ध्यान दिलाना चाहता हूँ कि भारतीय परंपरा में गद्य गद्य को कवियों का निकष तो माना जाता था, लेकिन गद्य निश्चित रूप से हिंदी को फारसी, अरबी या मुसलमानों की या उर्दू की देन है। प्रोज की परंपरा निश्चित रूप से, और हमारे यहाँ हिंदी के स्थापित होने के पहले अंग्रेजी और उर्दू स्थापित हो चुकी थी। हम इस सत्य को ज़्यादातर भूल जाते हैं। पढ़ाई लिखाई उसमें होती थी, तो जिसमें हम पढ़ लिख रहे हैं, जो साहित्य हमारे सामने आ रहा है, प्रेमचंद की बात हो चाहे शमशेर की बात हो, उनकी पढ़ाई लिखाई उर्दू और अंग्रेजी में हो रही है, और अंग्रेजी के या फारसी के जो उपन्यास या कहानियाँ उर्दू में अनुवाद होके आ रही हैं, उनसे वो काव्य शिल्प ग्रहण कर रहे हैं, उनसे वो भाषा ग्रहण कर रहे हैं, तो स्वाभाविक है कि उनके अंदर उस तरह की चेतना रहेगी। मैं विस्तार में, विस्तार भय से मैं उसमें आगे नहीं जाना चाहता। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि आम तौर से हमारे यहाँ एक परंपरा कवियों के जो गद्य है वो उपेक्षित रह जाता है। प्रसाद के समय से ले लें, महादेवी जी के ले लें, आगे और भी लोग ले लें, हरिवंश राय बच्चन का ही ले लें, किसी का भी, अज्ञेय का ही ले, अज्ञेय का तो खैर चर्चा हुई, अज्ञेय के बारे में एक वो विशिष्ट है कि उनके गद्य और पद्य की समानांतर चर्चा हो जाती है उनके उपन्यासों के कारण, दूसरे का। लेकिन अन्य जो कवि हैं उनका गद्य अछूता रह जाता है, लोग पढ़ते भी नहीं, उस पर चर्चा भी नहीं होती, पाठ्यक्रम में भी उनका गद्य नहीं होता। वो कवियों के संग्रह में शामिल होते हैं जहां उनका गद्य नहीं होता, और गद्य की जो किताबें होती उनमें वे नहीं होते, क्योंकि उन लोगों को प्रमुखता मिलती है जो मुख्य रूप से गद्यकार हैं, उपन्यास या कहानी के लेखक हैं। तो उनका गद्य बिल्कुल अपरिचित रह जाता है, पता ही नहीं चलता।
अगर यहाँ मान लीजिए हम गद्य पर चर्चा करते करते उनकी काव्य भाषा पर चर्चा करने लगते हैं तो उसका कारण सिर्फ यही है कि हमारे गद्य हमारे अध्ययन के श्रृंखला में रहता ही नहीं। प्रसाद के विचार समझना चाहें तो भी हमें गद्य का सीधा सहारा मिलता है। कविता में हमें विचार को जरा पहचानना पड़ता है, गद्य में वो सीधे जिसको हम बड़ी आसानी से पहचान सकते हैं। तो आज हम सामाजिक उपयोगिता की दृष्टि से, राजनीतिक उपयोगिता की दृष्टि से, विकास के संदर्भ में अगर हम किसी कवि के जो उसका ध्येय है, जो उसका लक्ष्य है, जो वो स्थापित करना चाहता है, वो गद्य में हमें सीधे मिलता है। प्रेमचंद की बात है, प्रेमचंद की कहानियों में, उपन्यासों में उस तरह सीधी बातें नहीं है जिस तरह की सीधी बातें उनके गद्य में है, उनके संपादकियों में है, उनके लेखों में है, लेकिन वह ज़्यादातर हमारे पढ़ने पठन पाठन से बाहर रह जाता है। तो मेरा अंतिम एक अंतिम एक निवेदन खासतौर से हमारे छात्र में तो जो रिसर्च स्कॉलर्स हैं उनसे, कि आजकल हम लोग आलोचना पढ़ते हैं और आलोचनाओं से ही, टिप्पणियों से ही हम रचनाकारों के बारे में धारणा बना लेते हैं। कल ऋषभ देव जी ने चर्चा शुरू की थी कि हम कहीं ऐसा किसी ऐसे पूर्वाग्रह में तो नहीं, शमशेर के बारे में ऐसा कहीं ऐसा तो नहीं हम करते जा रहे हैं। तो मेरा एक निवेदन है, ये प्रवृत्ति क्षीण होती जा रही। पहले लोग पूरा पूरा साहित्य पढ़ जाते थे, पूरा उपन्यास, किसी उपन्यासकार के सारे उपन्यास पढ़ जाते थे, किसी कवि की सारी रचनाएं पढ़ जाते थे। आज यह नहीं है। आज हम टिप्पणियों और समीक्षाओं से उसकी पहचान बनाते हैं और उसी धारणा को हम अपने लेखों में, अपने वक्तव्यों में व्यक्त करते हैं। तो मेरा सिर्फ निवेदन यह है कि हम जिस भी कवि को, जिस भी रचनाकार को जानना समझना चाहते हैं, उनकी आलोचनाओं के, उनके बारे में की गई टिप्पणियों को किनारे रख करके पहले एक बार उनका साहित्य सीधे पढ़ जाएं, उनकी कविता पढ़ें, उनके गद्य पढ़ें, उनका जो भी है समग्रता में पढ़ें तो पहचानें। आज की स्थिति हम कबीर और तुलसी को नहीं जानते, उनके बारे में की गई टिप्पणियों से उनके बारे में धारणा बनाते हैं। समकालीन जो कवि रचनाकार हैं उनका तो और भी समग्र पाठ नहीं हो पा रहा है। पाठ्यक्रम में दो चार दस कविताएं होती हैं और समीक्षा की पुस्तकों में से दो चार उदाहरण होते हैं, उन्हीं से हम अपने पूरे जीवन भर उनके बारे में चर्चा करते हैं और बात खत्म हो जाती है। हमें अगर अपना चाहते हैं कि हम शमशेर को समझें और शमशेर का जो देय है, जो उनका अनुदान है हमारे समाज को, हमारे साहित्य को, वो निश्चित रूप से शिल्प के असाधारण शिल्पी हैं। उन्हें कई अभिव्यक्ति अभिव्यक्ति जो अंदाजे बयां की बात होती है, वो अंदाजे बयां ज़रा उनसे सीखने की बात है, हमारे नए कवि सीख सकते हैं और उनकी विचारधारा से हम सब अनुप्राणित हो सकते हैं। पुनः मैं बधाई देना चाहता हूँ। बधाई ये कि जो आप लोगों ने संकल्प लिया है साथ साथ हिंदी हिंदी और उर्दू को ज़रा ये हमें अपने पूर्वाग्रह टाल करके ज़रा देखना चाहिए। जब हम जुबान की बात करते हैं, मुझे क्षमा करेंगे, जब दो जुबान कही जाती है तो मुझे बड़ी तकलीफ होती है, क्योंकि जुबान तो एक ही, लिखने में दो भाषाएं भले हो जाती हों। हैदराबाद में उर्दू और हिंदी चलती है, रेखती चलती है, जुबान कहाँ जुदा है? मोहिउद्दीन साहब मुझे बताइएगा कि जुबान कहाँ जुदा है।
आप लिखने में संस्कृत निष्ठ हो जाएं या फारसी निष्ठ हो जाएं या अरबी निष्ठ हो जाएं, जुबान तो एक ही है। और इस जुबान को नाम भी हुजूर अगर मुसलमानों से कहा जाए तो उन्होंने ही नाम दिया है, हमने हिंदी नाम भी नहीं दिया है। जनाब उर्दू नाम भी आप ही ले आए, क्यों ले आए जब आपने हिंदी एक नाम दिया था? आप जानते हैं अठारहवीं शताब्दी तक के मुसलमान शायर भी अपने को उर्दू का शायर नहीं कहते थे। दिलीप सिंह जी आप जानते हैं, आप सब लोग जानते हैं कि यहाँ के शायर दिल्ली जाते हैं तो कहते हैं कि मैं फारसी उर्दू का शायर नहीं हूँ, मैं नहीं जानता क्या होती है फारसी और क्या होती है, मैं तो हिंदवी का कवि हूँ। अठारहवीं शताब्दी के बाद शाहजहां जब ता-, वो लाल किले में जब वो विदेशी विद्वान और शायर इकट्ठा होने लगे, तब उर्दू मुअल्ला एक अलग ढंग की जबान, एक एलीट वाली जो जबान थी, और उसको एक नाम दिया गया। नहीं तो यहाँ के हिंदू मुसलमानों ने सब ने इसको हिंदी कहा था, हिंदी ही थी। राजनीति की बात तो छोड़ दें, पहले तो हम ही लोगों ने उसको दो धाराओं में बांट दिया। तो गंगा जमुना उल्टी धारा जो बह रही है, अगर आप उसे फिर सीधी धारा में बदल सकें और एक संगम स्थापित कर सकें और एक सम्मिलित धारा आगे बढ़ा सकें, तो शायद हम अपने लक्ष्य को, लक्ष्य यहाँ भाषा नहीं है, लक्ष्य यहाँ देश है, देश और समाज है। एक अरब दस करोड़, एक अरब बीस अरब लोग हैं, इनके दिल दिमाग की बात है, इनको जोड़ने का माध्यम बन सके तो इससे बड़ा और कोई सफल अभियान हमारा नहीं हो सकता। इसे आप कर रहे हैं। दिलीप सिंह जी आपको बधाई, यहाँ कट्टीमणि जी को विशेष रूप से बधाई कि उन्होंने ये शुरुआत की, और यहाँ विश्वविद्यालय के कुलपति उनको भी बधाई कि उन्होंने इसमें इतने उत्साह से भाग लिया। आप सबको, इस पूरे विश्वविद्यालय को, दक्षिण भारत सभा परिवार को, यहाँ उपस्थित सभी अतिथियों को, सभी विद्वानों को मेरा प्रणाम, नमस्कार, धन्यवाद।
धन्यवाद सर। एक, एक, एक अनाउंसमेंट है यहाँ पर। अ, समापन सत्र के बाद बहुभाषा कवि सम्मेलन होगा अ, इसी हाल में, और इसमें मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के उर्दू विभाग से वरिष्ठ आचार्य प्रोफेसर खालिद सईद सर भी इसमें रहेंगे। आप जो भी भाग लेना है, अब आप स्वतंत्र है कि सभी लोग इसमें भागी भागीदार बन सकते। मैं अब धन्यवाद ज्ञापन के लिए गोरखनाथ तिवारी जी से अनुरोध करता हूं कि वो अपना धन्यवाद ज्ञापन प्रस्तुत करें संक्षिप्त रूप में। ये भी।
आप सभी को मेरा नमस्कार। शमशेर को गए हुए भले ही एक लंबा समय हो गया हो, पर उनकी तड़पती हुई सी गज़ल की चाह यकीनन मंद नहीं हुई और न होगी। बेहतर हो हम शमशेर की मुश्किल को उन्हीं के शब्दों में याद करें। वही उम्र का एक पल कोई लाए, तड़पती हुई सी गज़ल कोई लाए, हकीकत को लाए तखय्युल से बाहर मेरी मुश्किलों का जो हल कोई लाए। मंच पर आसीन इस सत्र के अध्यक्ष परम श्रद्धेय डॉक्टर राधेश्याम शुक्ल जी, आदरणीय डॉक्टर राजीव लोचन जी, बड़ी बहन आदरणीय आदरणीय प्रोफेसर अमर ज्योति जी, आदरणीय नुसरत मोइदुन साहब तथा सत्र के संयोजक भाई डॉक्टर शेषु बाबू, आप लोगों ने अपने वक्तव्यों के द्वारा इस मंच को जो एक गरिमा प्रदान की, उसके लिए आप सभी को मौलाना आज़ाद राष्ट्रीय उर्दू विश्वविद्यालय तथा उच्च शिक्षा और शोध संस्थान दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद। सभागार में उपस्थित साहित्य मनीषियों, छात्र छात्राओं, आप सभी इस सत्र में हमारे साथ सहभागी बने तथा पूरे धैर्य और मनोयोग से इस सत्र को सुना, इसके लिए आप सभी को धन्यवाद, मैं धन्यवाद देता हूँ। इसके साथ डॉक्टर चंद्रा मुखर्जी को भी धन्यवाद देता हूँ, जिन्होंने शमशेर जी पर संक्षिप्त और सारगर्भित आलेख प्रस्तुत किया। धन्यवाद मैडम। पुनः एक बार सभी को हृदय से धन्यवाद देता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।